Hello friends, welcome to the chef. चलिए आज हम बनाएंगे sarso ka saag. जी हाँ फ्रेंड्स, sarso ka saag जो कि बहुत ही बेनिफिशियल भाजी होती है, ये हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करती है और हमारे जोड़ों के दर्द को दूर करती है। सर्दियों में खाई जाने वाली भाजी सर्दियों में ही आती है ये भाजी, इसीलिए इसके बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। गर्म होती है भाजी, तो ये भाजी किस तरह होती है यहाँ देख लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक गट्टी पालक की भाजी ली है, जिसे कि आप जानते ही हैं कुछ इस तरह से होती है, और एक गट्टी हमने सरसों की भाजी ली है, जिसके पत्ते कुछ इस तरह से होते हैं और इसके ऐसे पीले पीले फूल होते हैं, जो कि ये सरसों होती है। तो इसके पत्तों का शेप कुछ इस तरह कटीला सा होता है। तो हम इन दोनों भाजियों को धो के साफ करके काट लेंगे मोटा मोटा और हम इसे उबाल लेंगे। इन दोनों भाजियों को हम उबाल लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने भाजियाँ उबाल ली हैं। ये है सरसों की भाजी, पालक की भाजी। दोनों भाजियाँ उबल के श्रीम हो चुकी हैं। अब हम जिसको मिक्सर के जार में पीस लेंगे दोनों को। यह हमने कढ़ाई में दो तीन टेबल स्पून तेल गरम करा है, जिसमें कि हम दो तीन हरी मिर्ची मोटी मोटी काट के डाल देंगे और टू टीस्पून हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन खत्म हो जाए तेल में। और फिर हम एक से टू टीस्पून रेड मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक छोटा टीस्पून डाल देंगे हम हल्दी पाउडर और चार बड़े साइज़ के टमाटर लेंगे हम, जिसे हम बारीक काट के डाल देंगे। अब हम इसे सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर गलने तक और टमाटरों का पानी सूखने तक हम इसे भूनेंगे। देखिए यहाँ पे हमारे टमाटर अच्छे से गल चुके हैं पाँच से छः मिनट में ही, और पानी भी सूख चुका है, मसाला भी भुन चुका है। तो अब हम इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार और मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। ये हमने अपनी भाजियों को पीस लिया है। ये है पालक की भाजी और ये है सरसों की भाजी। तो हम इन दोनों भाजियों को इसमें मिक्स कर देंगे कढ़ाई में। ये हमने पहले पालक डाल दी है, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे भी। और अब हमने सरसों की भाजी डाल दी है, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये दोनों भाजियाँ उबली हुई हैं तो इन्हें पकने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करते हुए ही पकाना है ताकि ये अच्छे से भुन जाएंगी। खाने में बहुत ही टेस्टी टेस्टी लगती है भाजी, बहुत ही मज़ेदार सी बन के तैयार हुई थी। फ्रेंड्स, ये भाजी सर्दियों में ही आती है, इसको सीज़न के हिसाब से एक दो बार बना के ज़रूर खाना चाहिए, बहुत ही फ़ायदेमंद ये भाजी होती है।
देखिए, ये अच्छे से पक रही है और इसमें थोड़ा थोड़ा किनारियों में तेल भी छोड़ दिया है तो मतलब ये भाजी हमारी अच्छे से बन चुकी है। इस भाजी को उबलने के बाद पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। किनारी पे तेल आ चुका है तो इसका मतलब हमारी भाजी अच्छे से हो चुकी है तैयार। और उबलने के बाद ये भाजी बहुत इजी तरीके से और जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इजी तरीके से बन के तैयार हो चुकी है हमारी ये सरसों का साग। फ्रेंड्स, ये सरसों का साग खाने में बहुत बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगता है। मुझे तो ये बहुत पसंद है। उम्मीद करती हूँ आपको भी बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगा। फ्रेंड्स, आप इसे बना के एक बार अपने किचन में ज़रूर ट्राई कीजिए और गर्मा गर्म साग में मक्खन डालिए और मक्के की रोटी के साथ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अपनी family फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए और अगर आपको मेरी बताया हुआ सरसों का साग पसंद आया हो तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। family फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए। LIKE, SHARE और SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिए। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। बाय।